नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम इस वीडियो में CALCULATION एंड SIMPLIFICATION चैप्टर से जो कंसेप्ट है वो है हमारा रिकरिंग डेसिमल्स क्या होते हैं और इनका यूज कहाँ पे होता है। तो देखो भाई, रिकरिंग डेसिमल होता क्या है, तो ये होते हैं भैया नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग। अब ये चीज़ क्या भला है, देखो भाई लिख के बताऊंगा तब समझ में आएगा। फॉर एग्जाम्पल 0.6666 ऐसे करके कंटिन्यू चल रहा है, तो ये जो नंबर है ये हमारा नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग नंबर है। अच्छा जी भाई, रिपीट हो रहा है एक तो कंटिन्यू टिंग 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 टिंग, और नॉन टर्मिनेटिंग। अब नॉन टर्मिनेटिंग और टर्मिनेटिंग क्या है, ये इस वीडियो को आपको जानने के लिए, इस टॉपिक को जानने के लिए आपको नंबर सिस्टम में पढ़ना पड़ेगा भाई। अच्छा, अब ये 0.66 है, इसको ये कंटिन्यू है, आगे तक जा रहा, पता नहीं कहाँ तक जा रहा है। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं 0.6 बार, मतलब ऐसे नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग अगर जो हमारा नंबर है उसको हम वो जो कंटिन्यू एक ही डिजिट बार बार रिपीट हो रही है तो उसको हम बार से ऐसे लिख सकते हैं 6 बार। जितने डिजिट पर बार है तो उतने को ही फिर 9 से डिवाइड करेंगे। क्यों करेंगे आप देखो, अब जैसे 6 के ऊपर बार है तो हम इसको फ्रैक्शन में लाने के लिए, मतलब क्या है ये डेसिमल में है, इसको फ्रैक्शन में लाने के लिए हम क्या करेंगे, जितने जिस नंबर के ऊपर बार है उतना ही उतना ही मान लो एक डिजिट के ऊपर बार है तो एक 9 से उसको डिवाइड कर देंगे, दो डिजिट पे बार है तो डबल नाइन से डिवाइड कर देंगे। ये देखो इसको हमने 9 से डिवाइड कर दिया, तीन दूनी छः और तीन तीन नौ, ये आ गया इसका फ्रैक्शन, इसकी ये आ गई इसकी फ्रैक्शन वैल्यू। चलो छोड़ो, नहीं आई समझ में, कोई बात नहीं। आगे देखो 0.84 84 84 84 ऐसे करके ये कंटिन्यू है। अच्छा जी, इसको हमने लिख दिया 0.84 बार। बार का मतलब ये है कि ये डिजिट ऐसे रिपीट हो रही है, कंटिन्यू चल रही है। अब यहाँ पे इसको हमें फ्रैक्शन में बदलना है तो हम इसको कैसे बदलेंगे, 84 अपॉन में। अब बार किसके ऊपर है, ये 2 पे बार है, 2 पे बार है ना, तो हम यहाँ पे डबल नाइन से इसको डिवाइड कर देंगे और इसको काटेंगे तो आ जाएगा 28 अपॉन में 33, ये आ जाएगी इसकी फ्रैक्शन वैल्यू। अच्छा जी, और देखो 0.50505050 ऐसे करके कंटिन्यू है, तो ये हो जाएगा 50 के ऊपर बार, तो ये हो जाएगा भैया, इसको फ्रैक्शन में बदलेंगे 50 अपॉन में 99। बार दो डिजिट पे है तो डबल नाइन, तीन डिजिट पे है ट्रिपल नाइन, चार डिजिट पे है फोर नाइन, ठीक है ऐसे।
उसके बाद एग्जाम्पल देखो भाई, zero point five zero six five zero six five zero six ऐसे करके कंटिन्यू। तो जो बार है वो है भैया तीन डिजिट पे, तो ये हो जाएगा इसका जो फ्रैक्शन में जो वैल्यू है वो आ जाएगी ये, ठीक है जी। इसको काटना चाहो तो एक बार कटे तो ठीक है, नहीं तो ये इसकी फ्रैक्शन वैल्यू हो गई। अच्छा जी, और एग्जाम्पल देखो भाई, zero point seven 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 ऐसे करके है, तो जीरो पॉइंट सेवन के ऊपर बार है, तो ये आ जाएगी इसकी फ्रैक्शन वैल्यू। और देख लो भाई थोड़ा सा, zero point five one four five, five one four five one four ये है कंटिन्यू, तो zero point five one four इसके ऊपर बार है, तो बार है तो फाइव वन फोर, बार तीन डिजिट पे है तो ट्रिपल नाइन से इसको उड़ा दो। समझ में आ रही कहानी क्या चल रही है, ठीक है। अगर ऐसे एग्जाम्पल आ जाए zero point eight six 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 और कंटिन्यू, तो मतलब यहाँ पे जो बार है वो सिर्फ सिक्स के ऊपर है, एट के ऊपर नहीं है, तो इसके फ्रैक्शन में हम कैसे इसको कन्वर्ट करेंगे? तो भैया डिजिट कितने पे है, डिजि आ, नहीं जो क्या नाम है, बार कितने पे है, एक डिजिट पे है तो नौ लिख दिया। और इससे पहले कितनी डिजिट है, एक डिजिट है, एक डिजिट है तो यहाँ पे लिखेंगे हम जीरो, और जिसके ऊपर बार नहीं है तो जीरो लिखेंगे, मतलब वो डिजिट जिसके ऊपर बार नहीं है और कितनी डिजिट है, एक डिजिट है, दो डिजिट होती तो दो जीरो, एक डिजिट है तो हम यहाँ पे जीरो लगा दिया। उसके बाद लिख दो इसको 86। अब ये जिस डिजिट के ऊपर बार नहीं है उसको हम 86 से माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा भैया, ये 78 अपॉन में 90, और इसको काटेंगे तो आ जाएगा 13 अपॉन में 15। ये इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होगी। समझ में आया? अगर मान लो जैसे सिक्स के ऊपर, ये मान लो क्या है, ये मान लो ये सिक्स के ऊपर बार है, इसके ऊपर बार नहीं है, तो हम इसके फ्रैक्शन में जो वैल्यू हो वो कैसे लेके आएंगे? जिसके ऊपर बार है उसको हमने किया एक पे बार है, एक डिजिट पे तो नौ लिख दिया। कितने डिजिट पे बार नहीं है, एक पे नहीं है, कितनी है भाई डिजिट जो पॉइंट से पहले, एक ही डिजिट है, तो यहाँ पे लगा दिया जीरो। फिर इस 86 में जिस संख्या के ऊपर बार नहीं है उस संख्या को घटा देंगे, बस ये कहानी हुई, फिर ये आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद और एग्जाम्पल देख लो भाई, zero point five three one five three one नहीं three one three three one three one ऐसे करके कंटिन्यू, ये हो जाएगी zero point five three one पे बार है, थ्री वन रिपीट हो रहा है तो इस पे बार लग जाएगी। तो इसको अगर हम फ्रैक्शन में बदलेंगे तो कैसे बदलेंगे, कितने पे है बार, दो डिजिट पे, डबल नाइन, किस एक डिजिट के ऊपर बार नहीं है जीरो लग जाएगा। फाइव थ्री वन में से ये पाँच माइनस कर देंगे तो बचेगा कितना भाई, फाइव टू सिक्स। अच्छा जी, अब ये आ गई हमारी वैल्यू, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू, ठीक है। इसको कटे तो काट देना, नहीं कटे तो रहने देना। उसके बाद भाई Zero point four three seven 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 इसकी कंटिन्यू चल रही है, तो ये लगेगा zero point four three seven के ऊपर बार। इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कैसे निकालेंगे, एक पे बार है नौ, दो डिजिट हैं पहले तो डबल जीरो, ठीक है, और इसमें से हम फोर्टी थ्री मतलब फोर थ्री सेवन में से फोर्टी थ्री माइनस कर देंगे, जो वैल्यू आएगी वो इसकी क्या होगी भैया, फ्रैक्शन वैल्यू। होप आपको समझ में आई होगी बात। फॉर एग्जाम्पल zero point six eight two three two three two three two three continue है, तो zero point six eight two three पे बार है, तो ये हो जाएगी इसकी फ्रैक्शन वैल्यू निकालेंगे तो क्या निकलेगी, डबल नाइन और दो जीरो के ऊपर दो डिजिट के ऊपर बार नहीं है तो double zero six eight two three में से हम सिक्सटी एट घटा देंगे, जो संख्या आएगी six seven five five double nine zero, ये इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होगी। होप आपको ये बात समझ में आई होगी। और देख लो एक दो example, zero point seven five three four three four three four ऐसे करके कंटिन्यू, तो zero point seven five three four के ऊपर बार है। अब बार है तो भाई इसका फ्रैक्शन वैल्यू कैसे निकालेंगे, दो डिजिट डबल नाइन, दो डिजिट पहले हैं जिनके ऊपर बार नहीं है, double zero seven five three four में से सेवेंटी फाइव है, इसको माइनस कर देंगे, ये जो संख्या है इसको जिसके ऊपर बार नहीं है, तो रिजल्ट क्या आएगा भाई, रिजल्ट आ जाएगा यहाँ पे सेवन फोर फाइव नाइन अपॉन में डबल नाइन जीरो जीरो। होप आपको बात समझ में आई होगी। उसके बाद देख लो एक और एग्जाम्पल भाई, zero point three eight two nine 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 ऐसे करके ये कंटिन्यू है, तो ये बन गई zero point three eight two nine bar. इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होगी एक डिजिट नाइन, बाकी तीन जीरो हो जाएंगी ये वाली। Three eight two nine minus में थ्री एट टू करोगे तो थ्री फोर फोर सेवन अपॉन में नाइन थाउजेंड, ये इसकी फ्रैक्शन वैल्यू आएगी। होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, ये जो रिकरिंग डेसिमल है इसको कैसे सोल्व करना है, कैसे फ्रैक्शन में लेके आना है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में और क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे गाइज। आज हम इस वीडियो में इतना ही जानते हैं। Thank you so much. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना।